हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज का वीडियो जो हमारा B L L B second semester के स्टूडेंट्स के लिए है। अभी जो मैंने नई सीरीज शुरू की है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे वीडियो, इसमें जो आज हम टॉपिक कवर कर रहे हैं वो टॉपिक का नाम है भारत में भूमि सुधार। तो भारत में भूमि सुधार यानी कि लैंड रिफॉर्म्स इन इंडिया। तो इसमें हम कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे कि भारत में किस तरह से लैंड रिफॉर्म्स किया गया है, किस तरह से भूमि, कृषि भूमि में सुधार हो रहा है और किस तरह से भूमि के लिए नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है आज के वीडियो के अंदर। 70% मार्क्स जो हैं वो गारंटेड हैं आप सबके, ये मेरी गारंटी है अगर आप ये इंपॉर्टेंट टॉपिक सारे कवर कर लेते हैं तो। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। बी एल एल बी के बच्चों के लिए आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला जा रहा है सेकेंड के लिए। तो पहला जो क्वेश्चन है हमारा इकोनॉमिक्स के बच्चों का सिलेबस है ये B L L B second semester. पहला जो क्वेश्चन है इसके अंदर हमारा कवर हो रहा है वो है भूमि सुधार से आप क्या समझते हैं, इस संबंध में भारत सरकार द्वारा क्या कदम उठाए गए हैं। तो भूमि सुधार से क्या तात्पर्य है ये बताना है आपको, और भूमि सुधार का मतलब क्या होता है और इसमें भारत सरकार किस तरह के कदम उठा रही है ताकि भूमि में सुधार किया जा सके। तो भूमि सुधार से तात्पर्य है भूमि के स्वामित्व के अधिक न्याय संगत वितरण और ग्रामीण क्षेत्रों में सामाजिक न्याय को बढ़ावा देने के लिए सरकार द्वारा किए गए उपायों से है। इन सुधारों का उद्देश्य ऐतिहासिक अन्यायों को दूर करना, ग्रामीण गरीबी को कम करना और कृषि उत्पादकता को बढ़ाना है और भूमिहीन किसानों और हाशिए पर रहने वाले समुदायों का कल्याण सुनिश्चित करना है। तो बेसिकली इसका मोटिव क्या है, भूमि सुधार का मतलब यह है कि हजारों वर्षों से जो भूमिहीन किसान दूसरे की ज़मीन पर खेती करते रहे, दूसरों के लिए आधे बाटे पर खेती करते रहे, उनका शोषण होता रहा लगातार, तो उनको दूर करना है और गरीबी को कम करना है ग्रामीण क्षेत्र के अंदर जो गरीबी। इसके अलावा जो कृषि की उत्पादकता है उसको बढ़ाना है और जो भूमिहीन किसान है, जो हाशिए पर किसान चले गए हैं, उनको मेन स्ट्रीम में वापस लाना, उनका कल्याण सुनिश्चित करना है। तो पहले बार पहला पॉइंट क्या हो गया, भूमि के सुधार की अवधारणा। दूसरा, इसमें बेसिकली भूमि सुधार की व्यवस्था की जाती है। दूसरा, भारत में ऐतिहासिक संदर्भ, ये ऐतिहासिक संदर्भ है जिसके अंदर भूमि सुधार के लिए जमींदारों से, जो बड़ी बड़े जमींदार से उनसे जमीन लेकर भूमिहीन किसानों में बांटी गई थी। तो भूमि सुधारों को लागू करने में भारत सरकार द्वारा उठाए गए कदम और भारत सरकार ने क्या क्या कदम उठाए थे, ये तीनों टॉपिक हम आगे वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड की तरफ हम चलते हैं। अब हम भूमि सुधार के बारे में समझ चुके हैं। भूमि सुधार का मतलब क्या है कि ऐसे किसान जो भूमिहीन है उनको भूमि उपलब्ध करवानी, साथ साथ ऐसे किसान जो अपने एक्स्ट्रा भूमि है, बड़े बड़े जमींदार हैं, सीमांतदार हैं, जिनका बहुत सारी ज़मीन है और वो दूसरे लोगों को उस पर लेबर मतलब रोजगार देते हैं, उस पर काम करवाते हैं, बदले में मजदूरी देते हैं, उनका शोषण करते हैं, तो उस व्यवस्था को ख़त्म करना है।
भूमि के सुधार की अवधारणा क्या है? अगर हम भूमि के सुधार की अवधारणा की बात करते हैं तो पृष्ठभूमि क्या है इसकी, मतलब किस चीज़ से आप कहोगे कि भूमि का सुधार हो रहा है। तो पहला हम क्या करेंगे, भूमि का पुनर्वितरण कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल सरकार क्या करेगी, सरकार ने जब देश आज़ाद हुआ और भूमि व्यवस्था को सुधारना था हमें, तो हमने ये देखा यहाँ पे भूमि का असमान वितरण हो रखा है। असमान वितरण का मतलब ये है कुछ लोगों के पास तो बहुत सारी भूमि है और कुछ लोगों के पास बिल्कुल भूमि नहीं है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे जिन लोगों के पास ज़्यादा भूमि है उनसे भूमि ले ली और एक लिमिट उनके ऊपर डिसाइड कर दी कितनी भूमि वो रख सकते हैं। उसके अलावा जो हमने भूमि उनसे ली वो उन किसानों में बांट दी जो अधिकतर भूमिहीन किसान थे, जो दूसरे के खेतों में जो मजदूरी करते थे, जिनका शोषण हो रहा था लगातार। तो उससे क्या व्यवस्था सुधर गई, उससे व्यवस्था ये सुधर गई कि जिनके पास ज़्यादा भूमि थी और वो गरीब किसानों को शोषण कर रहे थे वो बंद हो गया, और जो भूमिहीन किसान दूसरे की ज़मीन पर खेती कर रहे थे वो ज़मीनों के मालिक बन गए और अपनी ज़मीन पर और अधिक ताकत से वो खेती करने लगे। किराएदारी सुधार, किराएदारी सुधार का मतलब यह है, पहले लोग क्या करते थे, भाई मेरे पास ज़मीन बहुत ज़्यादा है तो मैंने क्या किया है, सारी ज़मीन पर तो मैं अकेला खेती नहीं कर सकता, तो मैंने कुछ लोगों को आधे बांटे पर रेंट पर ज़मीन दे दी कि भाई मेरी ज़मीन काम तुम्हारा, जो उपज होगी उसका आधा आधा। तो ये व्यवस्था सुधारने के लिए तो सरकार ने क्या किया, इस व्यवस्था को सुधारने के लिए सरकार ने किराएदारी प्रथा को ख़त्म कर दिया। अब किसी तरह का किस तरह का नहीं चलेगा और सब जो है भूमिहीन किसान भी भूमि भूमि स्वामी बन गए, उनके पास भी ज़मीन आ गई। कृषि की उत्पादकता को बढ़ाना, अब जब हमारी अपनी ज़मीन होगी तो हम और अधिक ताकत से मेहनत से फसल उगाएंगे, क्योंकि हमें ये पता है कि जितनी भी फसल उग के तैयार होगी वो सारी फसल पे केवल मेरा अधिकार है, किसी और के साथ मुझे इस फसल को बांटना ही नहीं, तो मैं और अधिक मेहनत से काम करूँगा, इसलिए यहाँ पे कृषि भूमि पर उत्पादकता बढ़ गई। सामाजिक आर्थिक विकास, लोगों का सामाजिक रूप से और आर्थिक रूप से विकास भी हुआ, इसकी वजह से लोग सामाजिक आर्थिक रूप से सुदृढ़ भी हो गए। BHARAT MAI BHUMI SUDHAR का ऐतिहासिक संदर्भ, अगर हम BHARAT MAI BHUMI SUDHAR के ऐतिहासिक संदर्भ की बात करें तो जब भारत आज़ाद हुआ और इस समय सबसे बड़ी जो परेशानी थी वो कृषकों की थी, क्योंकि हमारा देश जो था वो कृषि प्रधान देश था। हमारे यहाँ पे कृषि ही मेन रोजगार का स्रोत था लोगों के पास, इसलिए भूमि सुधार करना बहुत ज़रूरी था। तो भारत सरकार ने भूमि सुधार करने के लिए कुछ कदम उठाए। इन कदमों में क्या-क्या कदम थे? इन कदम में पहला कदम था जमींदारी प्रथा का उन्मूलन, कि जमींदारी प्रथा को ख़त्म करना है, क्योंकि जमींदारी प्रथा में क्या था कि ज़मीन का बहुत सारा हिस्सा केवल जमींदारों के कब्जे में था और जमींदार उसको कृषि ही भूमिहीन जो ज़मीन मजदूर थे, भूमिहीन जो कृषक थे, उनको भूमि देते थे जोत पर। और जोत का मतलब ये होता था कि उनका शोषण करते थे। अगर भूमि पे कुछ नहीं पैदा हुआ, बाढ़ आ गया या सूखा पड़ गया या किसी और वजह से फसल नहीं हो पाई, अधिक बारिश होने की वजह से फसल खराब हो गई, तो किसानों के ऊपर काफ़ी कर्जे बढ़ जाते थे और जिस वजह से ज़मींदारों को बहुत ज़्यादा उनका शोषण करने का मौका मिल जाता था। तो वो सब चीज़ें ख़त्म हो गई। फिर हमने क्या किया, यहाँ पे भूमि जोत पर सीमा भी निश्चित कर दी, यानी कि जो जोत वाली भूमि है, जो कृषि भूमि है, वो केवल एक मात्रा के अंदर ही कोई व्यक्ति होल्ड कर सकता है, उसको हमने लिमिट कर दिया। फॉर एग्जाम्पल, एक व्यक्ति केवल दस बीघा ज़मीन रख सकता है या पचास बीघा रख सकता है या सौ बीघा रख सकता है, इस तरह की लिमिट सरकार ने फिक्स कर दी। किराएदारी में सुधार कर दिया। पहले लोग क्या करते थे, दूसरे की ज़मीन पर बटाईदार के रूप में काम करते थे, यानी कि अपनी मेहनत से उसकी ज़मीन पर अन्न उगाते थे और आधा उसके बाद बांटते थे। इससे क्या होता था कि पूरी मेहनत उनकी, पूरा रिस्क उनका, और अगर फ़सलें ख़राब हो जाए तो हानि में वो हिस्सेदार नहीं है, केवल वो उपज में हिस्सेदार है। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने क्या किया, इसको सुधारा, यानी कि किराएदार और बटाईदारों के अधिकारों की रक्षा करने की कोशिश की सरकार ने। फिर सहकारी खेती भी शुरू कर दी सरकार ने। सहकारी खेती में क्या होता है कि फॉर एग्जांपल किसान है, उसके पास ज़मीन तो सरकार ने प्रोवाइड करा दी, लेकिन वो गरीब किसान है, उसके पास बीज खरीदने के लिए, उसके बाद उर्वरक खरीदने के लिए, खाद खरीदने के लिए पैसे नहीं है। तो सरकार ने क्या किया, कृषक ऋण योजना बना दी, जिससे क्या हो गया, खेती पे अगर आपको बीज डालना है तो आपको सहकारी समिति से बीज मिल जाएँगे और जब आपकी खेती तैयार होगी तब आप वो पैसे उनको लौटा देंगे। इसके अलावा और भी आप काम कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे आपको कीटनाशक चाहिए, आपको खाद चाहिए, उर्वरक चाहिए, तो आप क्या करोगे, आप सहकारी समिति से इस तरह की चीज़ें भी ले सकते हैं और बाद में जब आपकी फसल बन के तैयार हो जाए तो आप मार्केट में उसको सोल्ड कर दो, उसके बाद वो पैसा आप बिना इंटरेस्ट का उनको लौटा सकते हैं। और भी कोई परेशानी आ जाए किसान की तो सहकारी समितियाँ उसकी हेल्प करती हैं। तो ये हो गया हमारा भूमि सुधार। अब इसी के अंदर है जोत का समेकन करना। जोत का समेकन का मतलब क्या है कि बहुत सारे किसानों के पास छोटी छोटी ज़मीनों के पार्ट थे। फॉर एग्जाम्पल मान लो एक दादा की प्रॉपर्टी थी दस बीघा, उसके पाँच बच्चे हुए तो सब में दो दो बीघा बढ़ गई, फिर उनके भी बच्चे हो गए तो आगे आधा आधा बीघा आ गई। तो इस वजह से क्या हो रहा था, खेती कम, उत्पादकता कम हो पा रही थी, क्योंकि ज़मीन के जब छोटे छोटे टुकड़ों पर खेती की जाती तो उत्पादकता कम हो रही है। तो ऐसी जगहों पर जहाँ पे इस तरह की समस्या थी वहाँ पे गवर्नमेंट ने एक इम्पोर्टेंट कदम उठाते हुए जोत का समाकेन कर दिया। जोत का समाकेन कैसे करते हैं, यहाँ पे छोटी छोटी जोतों को मिलाकर एक कर दिया और उसी के हिसाब से गवर्नमेंट ने उनका शेयर डिसाइड कर दिया। अब जब ज़मीन बड़ी हो गई और सब मिलकर उस पर खेती करने लगे तो अधिक ताकत से खेती करने लगे, अधिक रिसोर्सेज उनके पास हो गए क्योंकि सब मिलकर कर रहे थे, और बड़े बड़े खेतों में खेती भी ज़्यादा होती है, उत्पादकता भी बढ़ जाती है। तो जो उत्पादकता आती है वो अपनी अपनी ज़मीन के हिसाब से उसको बांट लेते हैं। संयुक्त वन प्रबंधन, संयुक्त वन प्रबंधन की बात करें हम तो जो जंगल होते थे उसके अंदर जो बहुत सारी और चीज़ें निकलती थी, जैसे फल फ्रूट निकल जाते हैं जंगल के अंदर, खनिज उत्पाद निकल जाते हैं और टिम्बर लकड़ियाँ वगैरह निकलती हैं, वो सब उत्पादन भी संयुक्त वन प्रबंधन होने लगा। यानी कि सरकार ने इसको अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया और ग्रामीणों को जो गैर कानूनी तरीके से जंगलों को काट रहे थे उस पर रोक लगा दी। फिर आ गया आपका डिजिटल भूमि रिकॉर्ड। अब सरकार के पास सभी ज़मीनों का डिजिटल रिकॉर्ड था, यानी कि सरकार ने ऐसा सॉफ्टवेयर डेवलप कर दिया जिसमें सभी ज़मीनों का डिजिटल रिकॉर्ड रखा जाने लगा, जिससे क्लियरली पता लग सके कि पर्टिकुलर ज़मीन किसकी है और किस व्यक्ति को उसका मालिकाना हक मिला हुआ है, ताकि ये डिसाइड करने में दिक्कत ना हो कि ज़मीन का बंटवारा फर्दर आगे कैसे होगा या किस कौन इस ज़मीन का मालिक है। चुनौतियाँ और आलोचनाएँ, जो सबसे ज़्यादा जो चैलेंजेस थे इस सिस्टम के अंदर, वो चैलेंजेस हमारे किस चीज़ के आए? वो चैलेंजेस आए हमारे कार्यान्वयन चुनौतियाँ के। कार्यान्वयन चुनौती का क्या मतलब है? कि जब हम कार्य करते हैं, जैसे कृषक जो अपनी खेती कर रहा है, ज़मीन पर अपने खेतों को हल चला रहा है, जोत रहा है, तो उसके सामने कई तरह की चुनौतियाँ थी। उन चुनौतियों का सामना वो किस तरीके से कर सकता था? उन चुनौतियों का सामना कर सकता था वो सरकार की मदद से। तो सरकार ने ऐसी चुनौतियों के लिए एक योजना बनाई और उस योजना को ग्रामीणों तक पहुंचाया ताकि उस उनकी परेशानियों को कम किया जा सके। अपूर्ण कार्यान्वयन अपूर्ण कार्यान्वयन का मतलब ये है कि कुछ प्रोजेक्ट गवर्नमेंट ने शुरू किए जो बीच में ही बंद करने पड़ गए थे, जिसकी वजह से कृषकों को कुछ हानियाँ होने की वजह से मिट्टी की उर्वरकता को टेस्ट करना और साइंटिफिक रिसर्च करना, बीजों के ऊपर उन्नत किस्म के बीज प्रोवाइड कराना, तो यहाँ पर जो भी ऐसे अपूर्ण कार्यान्वयन थे उनको लागू करने की सरकार ने पूरी कोशिश की। राजनीतिक सामाजिक प्रतिरोध, राजनीतिक सामाजिक प्रतिरोध भी होता है कि जब जमींदारों से ज़मीन छीनी गई तो उनका राजनीति के ऊपर राजनीतिक विरोध भी हुआ, सामाजिक प्रतिरोध भी हुआ जमींदारों के साथ, लेकिन सरकार ने फिर भी इन चुनौतियों का सामना किया और सरकार की कई तरह पर आलोचनाएँ भी की गई कि क्यों सरकार इस तरह की काम कर रही है। अपर्याप्त मुआवजा या पुनर्वास, सरकार ने जो मुआवजा दिया उसको भी कई लोगों ने चैलेंज किया, बोला ये मुआवजा जो है अपर्याप्त है, या पुनर्वास व्यवस्था जो सरकार की बनाई हुई है वो गलत है, वो सही नहीं है। कृषि गतिशीलता में परिवर्तन, जो हमारी कृषि की गतिशीलता है वो भी इससे प्रभावित हो गई। क्यों? क्योंकि जो जब किसानों से बड़े बड़े जो जमींदारों से बड़ी बड़ी ज़मीनें ले ली गई तो उनकी ज़मीनों के छोटे छोटे भाग बच गए, तो उनकी भी उन्नत क्षमता जो है प्रभावित होने लगी और जिनको ज़मीन दी गई उनके पास रिसोर्सेज नहीं थे, वो खेती नहीं कर पा रहे थे, उनकी ज़मीन बंजर होने की तरफ बढ़ रही थी। भविष्य की दिशाएँ, अगला पॉइंट, कार्यावरण तंत्र को सुदृढ़ बनाना, भविष्य के लिए योजनाएँ बनाना सरकार का महत्वपूर्ण एक काम है। क्यों? क्योंकि भविष्य के लिए जब हम योजनाएँ बनाते हैं तो सरकार ये कोशिश करती है कि आने वाले भविष्य, आने वाले जो हमारी संतान है, जो हमारी फ्यूचर जनरेशन है, उनको हम एक अच्छा वातावरण प्रोवाइड कराएँ, एक अच्छी सुदृढ़ कृषि तंत्र उनको दे दें, ताकि आने वाले नस्लों को कृषि के ऊपर निर्भरता कम हो जाए और कृषि जो है उन्नत किस्म के बीजों से और नई तकनीक से अधिक से अधिक उपज देने लगे। किराएदारी व्यवस्था में सुधार हो जाए। किराएदारी का मतलब है जो आधे बांटे पर, जोत पर जो ज़मीनें लेते हैं, जो दूसरे की ज़मीनों पर काम करते हैं, उस सिस्टम को भी गवर्नमेंट ने सुदृढ़ बनाने की कोशिश की, एक रेगुलेशन नियम बना दिए कि जो लोग अब भी आधे बांटे पर काम करना चाहते हैं या जोतों पर ज़मीन को लेना चाहते हैं, उनके लिए एक नियम कायदे रहें ताकि उनका शोषण ना हो सके। बहिष्करणीय प्रथाओं को संबोधित करना, कुछ ऐसी पुरानी रिचुअल परंपराएं थी, ट्रेडिशंस थी, प्रथाएं थी, जिनको छोड़ने के लिए सरकार ने जो है जागरूकता अभियान चलाए, जगह जगह गाँवों के अंदर लोगों को जागरूक किया, उनको इसकी बुराइयाँ बताई ताकि वो इस पुरानी परंपराओं से, प्रथाओं से बाहर आ सकें। सतत कृषि पद्धति, गवर्नमेंट लगातार रिसर्च का काम करती रहती है कृषि के ऊपर ताकि और अधिक उत्पादकता हमें मिल पाए, कम ज़मीन पर अधिक से अधिक उत्पादकता मिले ताकि हम भोजन की मांग जो भारत की उसको संतुष्ट कर सकें।
आइए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ देख। तो भारत में गरीबी उन्मूलन और असमानताओं को कम करने में भूमि सुधारों की भूमिका। अब हम बात कर रहे हैं गरीबी हटाओ की, गरीबी उन्मूलन की या असमानता को कम करने की। तो इसमें भूमि सुधार ने क्या अपना रोल प्ले किया? तो पहला, भूमि का पुनर्वितरण। जब हमने भूमि का पुनर्वितरण किया तो जो जमींदार थे जिनके पास बहुत सारी जमीन थी और जो गरीब किसान थे जिनका बिल्कुल जमीन नहीं थी, तो वो असमान असंतुलित वितरण था। तो हमने उसको संतुलित करने के लिए क्या किया, जिनके पास ज़्यादा जमीन है उनसे लेकर उन भूमिहीन किसानों को दे दी जिनके पास बिल्कुल जमीन नहीं थी। तो इससे जमीनों का जो बंटवारा था वो संतुलित हो पाया। कृषि उत्पादकता में वृद्धि। अब जब हमने जो जोतों का समाकेन किया, यानी कि छोटे छोटे जोतों को मिलाकर एक किया, तो कृषि की उत्पादकता बढ़ने लगी। फिर जब जो किराएदार था, यानी कि जो आधे बाटे जोत पर काम करने वाले कृषक थे, उनको जब जमीन अपनी मिली तो उन्होंने और अधिक ताकत से उस पर काम किया, तो कृषि की उत्पादकता बढ़ गई। ऋण और संसाधनों तक पहुंच बढ़ाना, गवर्नमेंट ने सहकारी समितियां बनाकर किसानों को जो है फसलों के लिए आसान शर्तों पर ऋण देना शुरू किया, उनको संसाधन पहुंचाने शुरू किए। हमने जोत प्रथा को भी सुधार कर दिया, किराएदारी प्रथा मतलब जोत प्रथा में भी हमने सुधार कर दिया। जो आधे बाटे पर खेती करते थे उनके लिए नियम कायदे हमने डिसाइड कर दिए ताकि उनका शोषण ना किया जा सके। हाशिए पर जो हमारे समुदाय थे जो सशक्तिकरण की तरफ बढ़ रहे थे, क्यों? क्योंकि उनको अब जमीन मिल गई थी अपनी, वो जमीनों के मालिक हो गए थे, वो और अधिक ऊर्जा के साथ काम कर रहे थे। लैंगिक असमानता को संबोधित करना। पहले क्या होता था कि महिला और पुरुषों के अंदर जो खेतों में काम करने वाले मजदूर थे उनकी मजदूरी में काफ़ी अंतर होता था। महिला को कम मजदूरी मिलती थी, पुरुषों को ज़्यादा मजदूरी मिलती थी। जब सरकार ने इसके लिए नियम बनाया तो पुरुष और महिला दोनों को बराबर की सैलरी मिलने लगी और लैंगिक असमानता खत्म हो गई। सतत विकास, लगातार कृषि का विकास हमारे देश में होता रहा क्योंकि हम लगातार कृषि के ऊपर रिसर्च करते रहे, उसके लिए अच्छे बीज, अच्छी खाद, अच्छे कीटनाशक और वातावरण की उचित व्यवस्था, पानी की सिंचाई की व्यवस्था करने के लिए सरकार जो है लगातार प्रयासरत रही। सुधार थे। तो आज हमने जो है इम्पोर्टेंट टॉपिक कर लिया भूमि सुधार। भूमि सुधार एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पे एग्जाम में क्वेश्चन आता है इकोनॉमिक्स के अंदर। और एडमिनिस्ट्रेटिव, सॉरी, जो हमारा ये ECONOMIC 2 है, इसकी क्लास हमने आज की है, गलती से एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ लिखा रह गया। तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और प्रेस कर दें बेल आइकन को। फॉलो करें हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक पर। साथ में मैं आपको एक चीज़ और कहना चाहता हूँ कि जो BA LLB के स्टूडेंट हैं, LLB के स्टूडेंट हैं, उनके सभी सब्जेक्ट के नोट्स जो है मेरे पास पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, डिटेल एक्सप्लेनेशंस के साथ। लैंग्वेज बहुत ही ईजी है, मेरे अपने खुद के तैयार किए हुए नोट्स हैं, हैंड रिटन नहीं है, मैंने टाइप किए हैं इनको प्रॉपर तरीके से, कंपाइल किया एक एक को। और इस इवन आप जब इसको देखेंगे तो ऐसा नहीं पाएंगे कि ये मैंने कहीं से गूगल से कॉपी पेस्ट करके लिख दी है, मैंने खुद ओन क्रिएटेड लैंग्वेज में लिखे, कई सारी बुक्स को रेफर किया। तो ये मेरे पास अवेलेबल हैं, आप चाहें तो मुझसे ले सकते हैं। एक बहुत ही रीजनेबल प्राइस पर मैं आपको ये प्रोवाइड करा रहा हूँ। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में नोट्स हैं मेरे पास। साथ में आप मेरे वीडियो लेक्चर्स भी ले सकते हैं जिसमें मैंने इन्हीं नोट्स को डिटेल एक्सप्लेनेशन किया है, वो भी मेरे पास अवेलेबल है। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल है।
प्लीज़ कांटेक्ट करें मुझसे अगर आपको कोई भी इंक्वायरी है twenty four into seven educator of Delhi से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है nine eight double one nine four double eight double five. मेरा ईमेल आईडी है किरार twenty nine dot Mukesh at the rate Gmail dot com, मुझे मेल भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप मुझे फेसबुक पेज पर भी लाइक करें, जहाँ पर मेरा नाम है एजुकेटर ऑफ दिल्ली से, और मेरा इंस्टाग्राम आईडी भी है एजुकेटर ऑफ दिल्ली के नाम से, वहाँ पर भी आप मुझे फॉलो लाइक कर सकते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स इतना समय देने के लिए, एजुकेटर ऑफ दिल्ली को इतना प्यार देने के लिए। इसी तरह के इंपॉर्टेंट टॉपिक के और वीडियोस आपके बीच में लगातार आते रहेंगे। Second semester, third semester, fourth semester, six semester, eight semester के वीडियो लगातार आपके बीच में आएंगे। जल्दी ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज में मैं शुरू करने जा रहा हूँ, क्योंकि अब आपके एग्जाम जून में आ ही गए हैं और जून में टाइम से इस बार एग्जाम होने जा रहे हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स इतना समय देने के लिए, एजुकेटर ऑफ दिल्ली को इतना प्यार देने के लिए।